इस पूरे वीडियो की सचाई जानकर आप हैरान रहे जाएंगे दरसल मुंबई इंटरनाशनल एरपोर्ट पर यातरियों को लूटा जा रहा है ये गिरौः च्छतरपती शिवाजी महराज एरपोर्ट पर अक्टिव है कुछ ऐसे गिरौः है जो एरपोर्ट से उतरने वाले विदीशी परेटर और यातरियों को उनके स्थान पर छोड़ने के लिए उन्हें फसा कर दुगने से ज़्यादा पैसे लूटते हैं एर्पूर्ट पे मतलब जो भी टाउटर लोग आते हैं वो पैसेंजर से ज़्यादा पैसा लेते हैं इस गिरों के छलते मुंबई शहर को बदनाम किया जा रहा है इसका असर आने वाले समय में मुंबई पड़ेटन पर भी पड़ सकता है इस मामले पर स्क्वेर एक एजंसी ने विमांतल पुलिस से शुकायत भी की ये सेक्योरिटी एजंसी आठ सालों से मुंबई च्छतरपति शिवाजी महराज एएरपोर्ट पर रिक्षा तक्सी ओला उबर और बस सुबधाओं का माग दर्शिन कर रही है चत्रपती शिवाजी महाराच और यात्रियों और विदेशी परेटन को फसा कर अधिक किराया मांगने को लेकर समस्या बढ़ गई है सेक्योरिटी एजनसी का आरोप है कि रिक्षार टैक्सी चालक एरपोर्ट यात्रियों को शॉटकट और जल्दी बहुचाने के नाम पर उनसे दुगना किराया वसूलते हैं मुंबई एरपोर्ट पर यात्रियों के साथ हुए लूटमार को उन्हें फसाने को लेकर कुछ दिन पहले सिक्योरिटी एजनसीयों के साथ इस गिरोह ने जगडा भी किया था जिसका वीडियो जम कर वाइरल हुआ था खेलाकि इस मामले पर स्थान विमांतल पुलिस से शिकायत कर कारवाई की मांग भी की गई है लेकिन अब तक पुलिस द्वारा किसी बें दरहा की कारवाई इस गिरोह पर नहीं की गई मेट्रू मुंबाई के लिए राहूल शुक्ला की रिपोर्ट